बच्चों अब हम लोग अपना नेक्स्ट टॉपिक कोलॉइडल सिस्टम के बारे में पढ़ने जा रहे हैं। तो Surface Chemistry ये चैप्टर हम लोग का तीन पार्ट में बटा हुआ है। कौन-कौन सा? पहला पार्ट एडजॉर्प्शन, वो हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं, न्यूमेरिकल्स भी उसके कर चुके हैं। सेकेंड पार्ट कोलॉइड जो कि हम लोग पढ़ने जा रहे हैं, और थर्ड पार्ट हम लोग का कौन सा है? कैटलिस्ट। तो हम लोग आते हैं कोलॉइड पर। ध्यान से पहले समझना है, पहले चीजों को बेसिक फंडामेंटल बिल्कुल क्लियर करना है। कभी भी कोलॉइड किसे कहते हैं, अगर कभी भी कंफ्यूजन हो तो हमेशा ध्यान में रखिए, पार्टिकल के साइज को याद कर लीजिए, पार्टिकल के साइज को याद कर ले, कभी भी कोई कंफ्यूजन नहीं होता है। तो कोई वैसा सिस्टम लिया जाए, कोई ऐसा सिस्टम जहां पर पार्टिकल का साइज वन नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में हो, वैसे ही सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं? Colloidal system. तो कोलॉइडल सिस्टम में पार्टिकल का जो साइज होता है या colloidal particle, colloidal particle, particle का जो साइज होता है वो कितना होता है? वन नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में। अगर पार्टिकल का साइज वन नैनोमीटर से छोटा हुआ तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? उसे हम लोग बोलते हैं ट्रू सॉल्यूशन, ट्रू सॉल्यूशन। तो ध्यान में रखना है, सॉल्यूशन के बीच में और कोलाइडल पार्टिकल्स या कोलाइडल सॉल्यूशन के बीच में जो डिफरेंस है, बेसिक फंडामेंटल डिफरेंस किसका है? तो पार्टिकल के साइज का। ये साइज ऐसा फैक्टर है जिसको हम लोग बहुत ही आराम से सिंपल वे में समझ सकते हैं। तो अगर पार्टिकल का साइज वन नैनोमीटर से कम तो उसे सॉल्यूशन, या और भी क्लियरली बोला जाए तो उसे ट्रू सॉल्यूशन बोला जाता है। और पार्टिकल का साइज वन नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में हुआ, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? कोलाइडल सिस्टम या कोलाइडल पार्टिकल्स। मॉडर्न कॉन्सेप्ट अगर बोला जाए तो आजकल साइंटिस्ट इसे कोलाइडल स्टेट भी कहते हैं, कोलाइडल स्टेट। जैसे हम लोग तीन फिजिकल स्टेट पढ़ते हैं, बेसिकली तीन फिजिकल स्टेट कौन-कौन से? तो solid state, liquid state, gaseous state. तो जिस तरीके से तीन फिजिकल स्टेट हम लोग स्टडी कर रहे हैं, solid state, liquid state, gaseous state, उसी तरीके से बिल्कुल मॉडर्न कॉन्सेप्ट में क्या बोला जाता है? तो कोलाइडल स्टेट। मतलब क्या हुआ, ये जो कोलाइडल स्टेट है किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के लिए नहीं बोला जाता है, ये एक स्टेट्स ऑफ मैटर बताया गया है। तो आज के मॉडर्न कॉन्सेप्ट में कोलाइड्स को क्या बोला जाता है? तो it is a state of matter like solid, liquid and gaseous state. तो मैं फिर से पॉइंट को रिपीट कर दे रहा हूं, अगर हम लोग के दिमाग में क्या है कि solid state, liquid state, gaseous state, ये तीन स्टेट हम लोग बहुत अच्छे से समझते हैं क्योंकि इसको हम लोग बचपन से पढ़ते आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही कोलाइडल स्टेट बोल दिया जाए कि it is a state of matter, तो यहीं से कंफ्यूजन क्रिएट होता है। तो बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, अगर यहाँ से कंफ्यूजन क्रिएट हो कोलाइडल स्टेट वर्ड बोलने से, दूसरा पॉइंट याद रख लीजिएगा, अगर पार्टिकल का साइज वन नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में है तो ऐसे पार्टिकल्स को हम लोग क्या बोलते हैं, कोलाइडल पार्टिकल्स, या उस सिस्टम को क्या बोलते हैं, कोलाइडल सिस्टम। मतलब अगर कभी भी कोलाइडल स्टेट बोला जाए, कोलाइडल स्टेट, तो कोलाइडल स्टेट तभी बोलेंगे जब उस स्टेट में पार्टिकल का साइज कितना होगा, तो वन से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच का होगा, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो, गैस हो या उनका कुछ मिक्सिंग भी रहे, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। तो मैं रिपीट कर रहा हूँ, कोलाइडल स्टेट अगर कभी बोला जाए, कंफ्यूजन हो रहा है, तो कोलाइडल स्टेट तभी बोलेंगे जब पार्टिकल का साइज वन से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच का होगा, चाहे वहाँ पर फिजिकल स्टेट, चाहे वो सॉलिड हो, लिक्विड हो या पार्टिकल गैस में हो या उनका कुछ मिक्सिंग हो, हमें उससे कोई मतलब नहीं है। अब कोलाइडल सिस्टम की बात किया जाए तो इसका जो नेचर होता है या इसका जो कैरेक्टर होता है वो heterogeneous in character. Colloidal system, colloidal system इसका जो कैरेक्टर होता है वो हेट्रोजीनियस इन नेचर या heterogeneous in character. Heterogeneous in character इसका मतलब समझिए, हेट्रोजीनियस इन कैरेक्टर का मतलब सबसे सिंपल एग्जाम्पल से इसको हम लोग समझते हैं। इस वर्ड को समझने के लिए हम लोग एक एग्जाम्पल लेते हैं फॉग का। हम लोग जाड़े के दिनों में, ठीक है ना, जाड़े के दिनों में धुंध या फॉग, कुहासा, वो हम लोगों ने देखा है। तो फॉग में होता क्या है कि हम लोग देखते क्या है कि जो धुंध लगा हुआ है या जो कुहासा है, तो वहां पर ध्यान दीजिएगा, वाटर के बहुत ही फाइन ड्रॉप, छोटे छोटे पार्टिकल्स, वाटर के बहुत ही fine drop, liquid water, liquid water के बहुत ही फाइन ड्रॉप जिनका साइज वन नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में होता है। तो वा-, लिक्विड वाटर के बहुत ही फाइन ड्रॉप जिसका साइज वन नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में होता है, वो लिक्विड वाटर के पार्टिकल्स एयर में क्या होते हैं, सस्पेंडेड होते हैं। तो भाई देखिए यहाँ पर वाटर लिक्विड फॉर्म में, वो एयर में गैस में क्या है, सस्पेंडेड है। तो भाई ये जो कैरेक्टर हो गया, और कैरेक्टर कैसा हो गया हम लोग का, तो हेट्रोजीनियस कैरेक्टर हो गया यहाँ पर। तो जो पार्टिकल्स सस्पेंडेड है, ठीक है ना, जो पार्टिकल्स डिस्पर्स है, फैला हुआ है, उसे हम लोग बोलते हैं डिस्पर्स्ड फेज।
डिस्पर्स फेज, और जिस मीडियम में डिस्पर्स है उसे हम लोग बोलते हैं डिस्पर्सन मीडियम, डिस्पर्सन मीडियम। तो पहले ये सब कुछ टर्म्स समझिए, डिस्पर्सन मीडियम और डिस्पर्स फेज किसे कहते हैं। तो यहाँ फॉग के एग्जाम्पल में डिस्पर्स फेज कौन है, तो लिक्विड वाटर, लिक्विड वाटर। और डिस्पर्सन मीडियम कौन है, तो एयर। तो भाई डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम को एग्जाम्पल से समझिए। लिक्विड वाटर का बहुत ही फाइन ड्रॉप जिसका साइज 1 से 1000 नैनोमीटर के बीच में था, वो एयर में फैला हुआ है, डिस्पर्स है, तो एयर हम लोग का डिस्पर्सन मीडियम, और लिक्विड वाटर के जो पार्टिकल्स है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्पर्स फेज कहते हैं। तो अभी तक जितना भी पॉइंट्स मैंने बताया है उसको मैं दोबारा फिर से रिपीट कर देता हूं। कोलॉइड्स ये किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के लिए नहीं बोला जाता है, ये क्लासिफिकेशन किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस के लिए नहीं कहते हैं। कोलॉइड्स क्या बोला जाता है, तो it is a state of matter, ये एक स्टेट है, कोलॉइडल स्टेट। जैसे हम लोग पहले से पढ़ चुके हैं gas state, liquid state, solid state. हाँ, तो एक कोलॉइडल स्टेट कब बोलेंगे, तो जब पार्टिकल का साइज 1 से 1000 नैनोमीटर के बीच में रहेगा तब उसे हम लोग क्या बोल देंगे, कोलाइडल स्टेट। अगर पार्टिकल का साइज 1 नैनोमीटर से कम है तो उसे हम लोग क्या बोलेंगे, ट्रू सॉल्यूशन। तो कभी भी कोलॉइड में को समझने में कंफ्यूजन हो तुरंत दिमाग में लेकर चलना है, बिल्कुल बेसिक फंडामेंटल। कोलाइडल पार्टिकल्स या कोलाइडल सिस्टम में जो पार्टिकल का साइज होता है वो कितना होता है, 1 से 1000 नैनोमीटर के बीच का। 1 नैनोमीटर से कम है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, ट्रू सॉल्यूशन बोला जाता है। कोलाइडल सिस्टम, कोलाइडल सिस्टम का नेचर कैसा होता है, हेट्रोजीनियस इन नेचर या हेट्रोजीनियस इन कैरेक्टर। इसमें एक सब्सटेंस किसी दूसरे सब्सटेंस में क्या होता है, डिस्पर्स होता है। तो जो सब्सटेंस डिस्पर्स है उसको डिस्पर्स फेज कहते हैं, और जिस मीडियम में डिस्पर्स होता है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्पर्सन मीडियम कहते हैं। एक सिंपल एग्जांपल, फॉग का एग्जांपल, जाड़े के दिनों में जो हम लोग को फॉग मिलता है तो उस फॉग में क्या होता है, लिक्विड वाटर के वेरी फाइन पार्टिकल, बहुत ही फाइन पार्टिकल एयर में डिस्पर्स होते हैं। तो एयर में डिस्पर्स है तो एयर हम लोग का डिस्पर्सन मीडियम, और लिक्विड वाटर के जो पार्टिकल्स उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्पर्स फेज कहते हैं। अभी तक हम लोग कोलाइड के बारे में जो सीखे हैं वही सारा चीज बोर्ड पर लिखा गया है, पढ़िए एक एक कर कर। The term Colloid does not apply to a particular class of substance. तो ध्यान रखना है, कोलॉइड किसी पर्टिकुलर सब्सटेंस, किसी पर्टिकुलर टाइप ऑफ सब्सटेंस के लिए नहीं बोला जाता है, but it is a state of matter like solid, liquid and gas. चलिए नेक्स्ट पॉइंट को पढ़ते हैं। A colloidal system is a heterogeneous in character. तो उसका नेचर या कैरेक्टर कैसा होता है? Heterogeneous, in which one substance is dispersed, फैला हुआ है, तो जो सब्सटेंस डिस्पर्स है उसको डिस्पर्स फेज कहते हैं। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है। तो in which one substance is dispersed as very fine particle in another substance called dispersion medium. तो एक एग्जाम्पल भी यहाँ पर लिखा जा सकता है फॉग का। आप लोग ये एग्जाम्पल ध्यान में रखिएगा। फॉग में क्या होता है, तो लिक्विड वाटर के वेरी फाइन पार्टिकल, बहुत ही फाइन पार्टिकल एयर में क्या होते हैं, डिस्पर्स होते हैं। तो अब यहाँ पर दो टर्म मिला, एक डिस्पर्स फेज, दूसरा कौन सा, डिस्पर्सन मीडियम। तो एक एक कर कराइए। डिस्पर्स फेज, उसको डिसकंटिन्यूअस फेज भी कहा जाता है या इंटरनल फेज भी बोला जाता है। पढ़िए इसके बारे में। It is the component present in a small proportion. तो जनरली ये जो कंपोनेंट मिलेगा डिस्पर्स फेज के जो पार्टिकल्स होंगे वो स्मॉल प्रोपोर्शन में होंगे। और एक एनालॉजी, एक सिमिलरिटी क्या बोला जा रहा है, is just like a solute in true solution. तो ऐसे समझिए, जब हम लोग ट्रू सॉल्यूशन की बात करते हैं तो वहां पर दो पार्ट, एक सॉल्यूट, दूसरा कौन सा, सोलवेंट। तो सॉल्यूट के पार्टिकल सोलवेंट में डिसॉल्व कर दिए गए हैं, तो सोलवेंट में डिसॉल्व कर दिए गए हैं तो उसको समझिए कि जस्ट लाइक वो डिस्पर्सन मीडियम हो गया, और सॉल्यूट के पार्टिकल्स सॉल्यूशन में चारों तरफ फैले हुए हैं, डिस्पर्स है, तो सॉल्यूट के पार्टिकल्स को क्या बोलेंगे, डिस्पर्स फेज। एक एनालॉजी है, तो ध्यान में रखिएगा। अगर सॉल्यूशन के एग्जांपल से समझे तो सॉल्यूट को डिस्पर्स फेज बोल देंगे और सॉल्वेंट के पार्टिकल्स को क्या बोल देंगे, डिस्पर्सन मीडियम बोल देंगे। चलिए पहला था हम लोग का डिस्पर्स फेज, आप लोग उतारिए। तो दूसरा टर्म हम लोग का कौन सा था, दूसरा टर्म हम लोग का था डिस्पर्सन मीडियम। तो डिस्पर्सन मीडियम को समझिए, जैसा कि मैंने अभी बताया था, जस्ट लाइक सोलवेंट। तो डिस्पर्सन मीडियम, इसे हम लोग कंटिन्यूअस फेज या आउटर फेज या एक्सटर्नल फेज भी कहते हैं। पढ़िए, it is normally the component present in excess amount and is just like a solvent in solution. तो ध्यान में रखिएगा, दो टर्म डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम साथ साथ पढ़ते भी चलना है, कॉपी में लिखने के साथ याद भी होते जाने चाहिए कुछ इंपॉर्टेंट टर्म। तो कुछ इंपॉर्टेंट टर्म साथ साथ याद भी होने चाहिए, तो थोड़ा सा दिमाग पर जोर दीजिएगा।
डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम, फॉग का एक एग्जाम्पल याद रखिए। फॉग में क्या था, तो लिक्विड वाटर के वेरी फाइन पार्टिकल एयर में डिस्पर्स थे। तो जो सब्सटेंस डिस्पर्स है, फैला हुआ है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्पर्स फेज। और जिस मीडियम में डिस्पर्स है उसे हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्पर्सन मीडियम। तो लिक्विड वाटर के पार्टिकल वो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल हो गए और एयर के पार्टिकल वो डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल हो गए। एक एनालॉजी से, सॉल्यूशन से समझ सकते हैं। सॉल्यूशन में क्या होता है, सॉल्यूट को सॉल्वेंट में डिसॉल्व कर देते हैं तो सॉल्यूट पूरा फैल जाता है सॉल्वेंट में, थ्रू आउट यूनिफॉर्मली पूरा फैल जाता है। तो सॉल्यूट हम लोग का डिस्पर्स फेज हो गया और सॉल्वेंट क्या हो गया, ये मीडियम था, इसी मीडियम में डिसॉल्व हुआ था, तो सॉल्वेंट हम लोग का डिस्पर्सन मीडियम हो गया। चलिए उसके बाद बेसिक फंडामेंटल डिफरेंस अगर बोला जाए तो साइज का है, यहाँ से कोई कंफ्यूजन नहीं, ध्यान दीजिएगा। पार्टिकल का साइज एक नैनोमीटर से कम हुआ तो ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स हैं। पार्टिकल का साइज वन से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच का है तो कोलाइडल पार्टिकल्स हैं। और पार्टिकल का साइज थाउजेंड नैनोमीटर से ज़्यादा है तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं, सस्पेंशन कहते हैं। तो साइज के बेसिस पर याद रखिए, वन नैनोमीटर से कम ट्रू सॉल्यूशन, वन से थाउजेंड तो कोलाइडल सॉल्यूशन या कोलाइडल पार्टिकल, और थाउजेंड नैनोमीटर से ज़्यादा तो वो क्या हो गया हम लोग का, सस्पेंशन हो गया। तो ये हम लोग का कुछ फंडामेंटल टर्म्स था। इसी में कुछ और भी टर्म हम लोग को नाम आगे चलकर मिलेंगे। एक मिलेगा हमें mono disperse colloid, mono disperse colloid, और दूसरा हमें मिलेगा टर्म नाम poly disperse colloid, poly disperse colloid. समझिए मोनो डिस्पर्स कोलॉइड और पोली डिस्पर्स कोलॉइड किसे कहते हैं। तो वैसा कोलाइडल सिस्टम जहां पर सारे पार्टिकल का साइज, सारे कोलॉइडल पार्टिकल का साइज नियरली सेम हो, नियरली अप्रोक्सीमेटली सेम हो। तो मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, वैसा कोलाइडल सिस्टम जहां पर सारे कोलाइडल पार्टिकल का साइज नियरली सेम हो उसको बोला जाता है मोनोडिस्पर्स कोलॉइड। और अगर पार्टिकल का साइज में डिफरेंस ज़्यादा हो, नियरली सेम पार्टिकल का साइज नहीं है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पोलीडिस्पर्स कोलॉइड। तो सिंपल मोनोडिस्पर्स कोलॉइड्स, तो size of all particles is nearly same, और पॉलीडिस्पर्स कोलॉइड तो size of all particles is not nearly same, यहाँ पर साइज में डिफरेंस ज़्यादा मिलेगा। तो अगर साइज सारे कोलॉइडल पार्टिकल का लगभग सेम है उसको मोनोडिस्पर्स कहते हैं, साइज लगभग सेम नहीं है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, पॉलीडिस्पर्स कहते हैं। चलिए पहले आप लोग उतना उतारिए।
चलिए, monodisperse colloid and polydisperse colloid, आप लोग इसको पढ़िएगा, इंपॉर्टेंट पॉइंट मैं अंडरलाइन कर रहा हूं। Monodisperse colloid nearly the same size, याद आया? तो अगर पार्टिकल का साइज कोलॉइडल, सारे कोलॉइडल पार्टिकल का साइज नियरली सेम हो तो उसको मोनोडिस्पर्स कहते हैं। और डिफरेंट साइज, अगर पार्टिकल का साइज सेम नहीं है, डिफरेंट है, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं? पॉलीडिस्पर्स कोलॉइड कहते हैं। बाकी डिफिनीशन बोर्ड पर लिखा हुआ है, आप लोग इसको उतार लीजिएगा। चलिए, ये हुआ कोलॉइड के बारे में इंट्रोडक्शन कि कोलॉइड कहते किसे हैं, ठीक है ना। कुछ टर्म्स भी यहाँ पर हम लोग सीखे, मोनोडिस्पर्स कोलॉइड, पॉलीडिस्पर्स कोलॉइड, उसके बाद डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम। हमेशा ध्यान में रखिएगा, कभी भी कंफ्यूजन हो हमेशा पार्टिकल का साइज दिमाग में लेकर आइएगा। कोलाइडल पार्टिकल का साइज कितना होता है, तो वन से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में। तो अगर कहीं वैसा सिस्टम मिला जहां पर पार्टिकल का साइज वन से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में है, तुरंत बोलिए वो एक कोलाइडल सिस्टम है, वो एक कोलाइडल स्टेट है। चलिए नेक्स्ट हम लोग आते हैं कोलाइड के टाइप पर। कोलाइड का क्लासिफिकेशन कैसे किया गया है, तो ध्यान दीजिएगा। कोलॉइड का क्लासिफिकेशन का तीन क्राइटेरिया है, तीन बेसिस पर कोलॉइड का क्लासिफिकेशन किया गया है। पहले समझ लीजिए, कोलॉइड का क्लासिफिकेशन तीन बेसिस पर किया गया है। पहला बेसिस कौन सा है, तो डिस्पर्स फेज, शॉर्ट में मैंने लिखा है डीपी, ठीक है ना, एंड डिस्पर्सन मीडियम के जो पार्टिकल्स है उनके फिजिकल स्टेट के बेसिस पर, फिजिकल स्टेट के बेसिस पर। तो रिपीट कर रहा हूं, अभी सब शॉर्ट में है, समझिएगा। तो कोलॉइड का क्लासिफिकेशन तीन तरीके से किया गया है। पहला कौन सा है, तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के जो पार्टिकल्स हैं उनके फिजिकल स्टेट के बेसिस पर। दूसरा क्लासिफिकेशन कौन सा है, तो interaction, interaction, interaction between disperse phase and dispersion medium. Disperse phase और डिस्पर्सन मीडियम में आपस में जो इंटरैक्शन है, डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स और डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल्स, या दूसरे तरीके से बोले डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम में आपस में जो इंटरैक्शन है उसके बेसिस पर दूसरा क्लासिफिकेशन किया गया। कोलॉइड का तीसरा क्लासिफिकेशन किसके बेसिस पर है, तो टाइप ऑफ Particle, type of particles of disperse phase, disperse phase के पार्टिकल्स के टाइप के बेसिस पर। तो अब ये तीनों पॉइंट को मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं। कोलॉइड का क्लासिफिकेशन तीन तरीके से किया गया। पहला तरीका कौन सा? तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल्स के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर। दूसरा तरीका कौन सा है? तो interaction between disperse phase and dispersion medium. तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के बीच में जो इंटरैक्शन हो रहा है उसके नेचर के बेसिस पर, nature of interaction between disperse phase and dispersion medium. और तीसरा क्लासिफिकेशन कौन सा है? तो type of particle of disperse phase. One by one तीनों क्लासिफिकेशन को हम लोग वन बाय वन डिटेल से देखेंगे। चलिए आप लोग इसको उतारिए, monodisperse colloid and polydisperse colloid. पढ़िए कोलॉइड का क्लासिफिकेशन। तो अभी हम लोग समझे थे कोलॉइड का क्लासिफिकेशन कितने तरीके से किया गया है, तीन तरीके से। कौन कौन सा पढ़िए। Colloids are classified on the basis of following criteria. तो तीन क्राइटेरिया है। पहला क्राइटेरिया कौन सा है? तो physical state of disperse phase and dispersion medium. तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर। दूसरा क्राइटेरिया कौन सा है? Nature of interaction between disperse phase and dispersion medium. तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के इंटरैक्शन के नेचर के बेसिस पर। और तीसरा क्लासिफिकेशन कौन सा है? तो type of particles of the disperse phase. तो ये कोलॉइड का तीन तरीके से क्लासिफिकेशन बताया गया है। हम लोग पहले पर आते हैं, physical state of disperse phase and dispersion medium. तो ये मैंने लिखा है डीपी डिस्पर्स फेज और ये मैंने लिखा है डीएम डिस्पर्सन मीडियम। तो फिजिकल स्टेट डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर, तो एक एक कर कर समझिए। बोला जाए कि डिस्पर्स फेज का जो पार्टिकल्स है वो सॉलिड है और सॉलिड का पार्टिकल्स गैस में डिस्पर्स है, या फिर सॉलिड का पार्टिकल्स लिक्विड में डिस्पर्स है, या फिर सॉलिड का पार्टिकल सॉलिड में डिस्पर्स है। ये तीन तरीके के कोलाइडल सिस्टम हो गए। Solid disperse in gas, solid disperse in liquid और सॉलिड डिस्पर्स इन सॉलिड। अब उसके बाद आगे आइए, बोला जाए कि नहीं डिस्पर्स फेज के जो पार्टिकल्स है वो सॉलिड नहीं है, डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स लिक्विड है। तो डिस्पर्स फेज का पार्टिकल लिक्विड, तो liquid disperse in gas, liquid disperse in gas, liquid disperse in liquid, लिक्विड डिस्पर्स इन सॉलिड। तो डिस्पर्स फेज का जो पार्टिकल है, डीपी के पार्टिकल अगर वो लिक्विड है तो लिक्विड गैस में डिस्पर्स है, लिक्विड लिक्विड में डिस्पर्स है या लिक्विड सॉलिड में डिस्पर्स है। तो भाई अगर डिस्पर्स फेज के पार्टिकल सॉलिड हुए, तीन कोलाइडल सिस्टम यहाँ मिला। डिस्पर्स फेज के पार्टिकल लिक्विड हुए, तीन कोलाइडल सिस्टम यहाँ मिला। फिर बोला जाए कि नहीं, डिस्पर्स फेज का जो पार्टिकल्स है वो गैस है, तो डिस्पर्स फेज का पार्टिकल गैस, तो गैस डिस्पर्स इन गैस, फिर गैस डिस्पर्स इन लिक्विड और गैस डिस्पर्स इन सॉलिड। तो ऐसे कोलाइडल सिस्टम कितने मिल रहे हैं? नाइन। लेकिन ध्यान में रखिएगा नाइन कोलाइडल सिस्टम होते नहीं हैं। गैस डिस्पर्स इन गैस ये होमोजीनियस सिस्टम होता है। तो गैस डिस्पर्स इन गैस, अगर किसी गैस को दूसरे गैस पर मिला दें उसका कैरेक्टर हेट्रोजीनियस नहीं होता है, उसका कैरेक्टर होमोजीनियस होता है। तो गैस इन गैस ये ट्रू सॉल्यूशन का एग्जाम्पल है। तो कोलाइडल सिस्टम डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर पूछा जाए, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर पूछा जाए कोलाइडल सिस्टम कितने टाइप का, तो आठ टाइप का कोलाइडल सिस्टम है, आपके सामने लिखा हुआ है। प्रत्येक का सबका अलग-अलग नाम दिया गया है। जैसे फॉर एग्जाम्पल लिक्विड के पार्टिकल लिक्विड में डिस्पर्स हैं तो उसको हम लोग बोलते हैं इमल्सन, एक स्पेशल नाम दिया गया है इमल्सन। तो ऐसे जितने भी यहाँ पर कोलाइडल सिस्टम दिखाए गए हैं, आठ टाइप के बताए गए, किसके बेसिस पर, तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल्स के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर प्रत्येक कोलाइडल सिस्टम का एक सेपरेट नाम दिया गया है। तो हम लोग अब उसी पर आ रहे हैं। हाँ, नेक्स्ट पॉइंट देखिए हम लोग का एक टेबल यहाँ पर दिया गया है, समझिएगा टेबल को। हेडिंग पढ़िए, classification based on physical state of disperse phase and dispersion medium. तो हम लोग का पहला क्लासिफिकेशन है कोलॉइड का, डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर। कॉलम पर ध्यान दीजिए, ये डीपी शॉर्ट में लिखा गया डिस्पर्स फेज, तो ये डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स हैं, ये डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल्स का फिजिकल स्टेट दिया हुआ है। और यहाँ पर ध्यान दीजिए, अगर डिस्पर्स फेज का फिजिकल स्टेट गैस और डिस्पर्सन मीडियम का फिजिकल स्टेट लिक्विड, मतलब गैस के पार्टिकल्स लिक्विड में डिस्पर्स हैं, वैसे कोलाइडल सिस्टम को क्या बोला जाता है? फोम या फ्रॉथ बोला जाता है। और उसके कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल कौन-कौन सा? Soap sols, lemonade froth, whipped cream, ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल्स हैं। नेक्स्ट आते हैं डिस्पर्स फेज के पार्टिकल्स गैस में, मतलब गैस का पार्टिकल्स सॉलिड में डिस्पर्स है, वैसे कोलाइडल सिस्टम का नाम क्या है? सॉलिड फॉर्म। फिर ये सॉलिड फॉर्म के कुछ एग्जांपल्स हैं। फिर लिक्विड के पार्टिकल्स गैस में डिस्पर्स है, तो हमेशा ध्यान में रखिएगा अगर डिस्पर्सन मीडियम का फिजिकल स्टेट गैस हो तो उसको एरोसॉल्स बोला जाता है। मैं रिपीट कर रहा हूं, डिस्पर्सन मीडियम, डिस्पर्सन मीडियम का फिजिकल स्टेट क्या हो? गैस हो। तो अगर डिस्पर्सन मीडियम का फिजिकल स्टेट गैस हो तो उसको एरोसॉल्स कहते हैं। यहां पर ध्यान दीजिए, लिक्विड इन गैस तो इसको बोलेंगे एरोसॉल्स ऑफ लिक्विड, और उसी को मैं थोड़ा यहां पर चेंज करूं, फिर मैं बोलूं कि सॉलिड इन गैस तो उसको बोलेंगे एरोसॉल्स ऑफ सॉलिड। तो ध्यान में रखना है, अगर डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल्स क्या हो, डिस्पर्सन मीडियम का फिजिकल स्टेट क्या हो, गैस हो, तब उस कोलाइडल सिस्टम को एरोसॉल्स कहते हैं। Liquid in gas aerosols of liquid, solid in gas aerosols of solid. तो लिक्विड डिस्पर्स किसमें है? गैस में, तो उसका कोलाइडल सिस्टम का नाम क्या बताया गया? एरोसॉल्स ऑफ लिक्विड। और कुछ एग्जाम्पल अभी मैं बता भी रहा था, फॉग का जो एग्जाम्पल मैं बता रहा था, फॉग के एग्जाम्पल को ध्यान दीजिए। Liquid water, liquid water very fine particle group में, एयर में, गैस में डिस्पर्स है, तो लिक्विड डिस्पर्स किसमें है? गैस में, तो एरोसॉल्स ऑफ लिक्विड। तो कुछ examples, fog, cloud, fine insecticide sprays. Insecticide sprays को समझिए, हम लोग कीड़े वगैरह मारने के लिए जो स्प्रे करते हैं, कीड़े सब मारने के लिए जो स्प्रे करते हैं, इस तरीके से अपना स्प्रे किए तो वो जो निकला हम लोग का फाइन इंसेक्टिसाइड। इंसेक्टिसाइड का मतलब क्या हो गया? कीड़े सब मारने के लिए जो दवा होती है, तो फाइन इंसेक्टिसाइड स्प्रेज वो हम लोग का एरोसॉल्स में आता है। मिस्ट वो भी किसमें हम लोग का? एरोसॉल में। चलिए नेक्स्ट एग्जाम्पल पर आते हैं। लिक्विड लिक्विड में डिस्पर्स है तो एक स्पेशल नाम दिया गया क्या? इमल्सन। तो लिक्विड लिक्विड में डिस्पर्स है, वैसे कोलाइडल सिस्टम को क्या बोलते हैं? इमल्सन। इसके कुछ important example milk, hair cream, medicine, ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल हैं। चलिए पहले ये टेबल पूरा उतारिए और ध्यान में रखना है ये पूरा टेबल हम लोग को लर्न करना पड़ेगा, कोई शॉर्टकट नहीं है। और अभी से कुछ लोग ऐसा सोचते होंगे एग्जाम के टाइम पर याद कर लेंगे, तो एक चीज बताइए, दो स्टूडेंट्स, एक स्टूडेंट जिसने अभी याद कर लिया और दूसरा सोचेगा कि एग्जाम के टाइम पर याद करे, तो जो स्टूडेंट्स अभी याद करेगा एग्जाम आते आते तो इसको कई बार वो रिवाइज कर चुका होगा, तो एग्जाम में उससे क्वेश्चन बनने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है। और कभी ऐसा हुआ है जो काम हम लोग टालते हों और बाद में वो काम कर लेते हों, तो बिल्कुल ये काम नहीं करना है। आप जैसे ही नोट्स बनाते हैं, ये टेबल नोट्स बनाने के बाद आपको ये टेबल मेमोराइज करना है, इसको लर्न करना है। डिस्पर्सन मीडियम सॉलिड है, लिक्विड है, गैस है, डिस्पर्स फेज क्या है, उसके बेसिस पर कोलाइडल सिस्टम का क्या नाम दिया गया है, कोलाइडल सिस्टम का नाम याद होना चाहिए और ये कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल याद होना चाहिए। जब आप क्वेश्चन करने लगिएगा तो आपसे साफ क्लियरली क्वेश्चन में पूछेगा, फॉग किस टाइप का कोलाइडल सिस्टम है, या मिल्क किस टाइप का कोलाइडल सिस्टम है, या बटर किस टाइप का कोलाइडल सिस्टम है, ऐसे एकदम डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं। तो इसलिए टेबल आप लोगों को लर्न करना है। चलिए नेक्स्ट देखिए, डिस्पर्सन मीडियम लिक्विड में लिक्विड डिस्पर्स इन सॉलिड, तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, जेल बोलते हैं। तो लिक्विड के पार्टिकल सॉलिड में डिस्पर्स हो तो उसको जेल बोला जाता है। कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल जो कि बिल्कुल हम लोग को कंठस्थ रखना है, जेल के कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल कौन कौन सा, cheese, butter, boot polish, table jellies, curd. Next आगे बढ़ते हैं, सॉलिड डिस्पर्स इन गैस, तो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल सॉलिड में और डिस्पर्सन मीडियम के पार्टिकल गैस में, सॉलिड डिस्पर्स इन गैस, तो हमेशा ध्यान में रखना है डिस्पर्सन मीडियम अगर हम लोग का गैस हो तो एरोसॉल्स कहा जाता है, liquid in gas aerosols of liquid, solid in gas, solid in gas aerosols of solid, उसके कुछ एग्जाम्पल स्मोक और डस्ट। चलिए नेक्स्ट आते हैं, solid in liquid, solid liquid में डिस्पर्स है तो उस कोलाइडल सिस्टम का नाम क्या दिया गया है, सॉल्स, उसके कुछ इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल दे दिए गए हैं। सॉलिड सॉलिड में डिस्पर्स है तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सॉलिड सॉल्स, और उसके कुछ important example ruby glass, some gem stones. तो ये क्लासिफिकेशन मैं अब शुरू से रिपीट कर रहा हूं, टेबल तो आप लोगों को याद करना ही है, लेकिन कॉन्सेप्ट दिमाग में बैठाइए। कोलॉइड का क्लासिफिकेशन तीन तरीके से किया गया है, कौन-कौन सा? पहला क्लासिफिकेशन है डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर। तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर कोलाइडल सिस्टम आठ टाइप का, कौन-कौन सा? तो कुछ एग्जांपल अभी भी लिखा हुआ है, gels, aerosols of solid, sols, solid sols. तो जेल किसे कहते हैं, एरोसॉल किसे कहते हैं, सॉल्स किसे बोला जाता है, ये सारे एग्जाम्पल हम लोग समझ रहे हैं।
गैस इन गैस हमेशा ध्यान में रखना है, गैस इन गैस उसका नेचर होता है होमोजीनियस इन नेचर, तो वो एक कोलाइडल सिस्टम नहीं है। गैस इन गैस वो ट्रू सॉल्यूशन का एग्जाम्पल है। तो फिजिकल स्टेट डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के फिजिकल स्टेट के बेसिस पर कोलाइडल सिस्टम आठ टाइप के होते हैं। दूसरा क्लासिफिकेशन हम लोग का कौन सा था? तो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्सन मीडियम के इंटरैक्शन के बेसिस पर, तो हम लोग दूसरे क्लासिफिकेशन पर आएंगे। और उसके बाद तीसरा क्लासिफिकेशन कौन सा था? तो डिस्पर्स फेज के पार्टिकल के टाइप के बेसिस पर, type of particle of disperse phase, उसके बेसिस पर, वो तीसरा क्लासिफिकेशन। तो हम लोग लास्ट में आएंगे। तो आज के वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में जब हम लोग मिलेंगे तो हम लोग का दूसरा क्लासिफिकेशन कौन सा स्टार्ट होगा? तो nature of interaction between disperse phase and dispersion medium. तो हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग इतना पूरा उतार लीजिए।